शिवराज सरकार ने किसानों के लिए एक बड़ा फैसला किया है अब ग्रीश मकालिन मूंग को भी सरकार समर्थन मूल पर खरी देगी क्रशी मंतरी कमल पटेल ने कहा कि 2023 चोईस वर्ष में जो किसान ग्रीश मकालिन मूंग की फसल ले रहे हैं उनकी फसल सरकार पिछले किसानों के हितमे कई दे दिए गये जिसमें सरकार मैं फैसला किया है कि जो किसान प्रदेश में मूंग की फसल ले रहे हैं उनकी फसल प्रदेश सरकार पिछले वर्ष की भाति समर्थन मूल पर खरीद एगी कर्शी Apa प्रदानमंत्री मूदी का किसानों की आयब लğimना करने क जो सपना है वो सपना शिवरास सरकार के अथक प्रयाश से पूरा होगा जहां एक और प्रदेश सरकार ने किसानों को मिले टानाज योजना की सौगात दी ए वहीं दूसरी और प्रदेश सरकार मूंग की फचल को समर्थन मूल पर खरीद कर किसानों की आए बढ़ाएगी किसान बाजार में मूंग को 4,000 रुपा प्रतिकुंटल की दर से बेचता है लेकिन बजार में रेट कम है और समर्थन मूल बहुत जादा है और इसलिए समर्थन मूल पर हमने पिछले बार 7,255 रुपा खरीद है जब कि बजार में 4,000 से 5,000 रुपा था तो प्रतिकिसान 2,000 से लेकर 3,000 रुपे कुंटल किसान को ज़्यादा रेट दिलाने में हम समर्थन मूल पर खरीदी करकर सबल हुए और किसान के आय बढ़ाने के लिए किसान को खेती का लापकारी मूल दिलाने के लिए हमने मुख्यमंतर जी के नियत्तत में मुख्यमंतर जी ने मूंग की खरीदी किये समर्थन मूल पर पूरा मूंग खरीदा है और इसलिए जो बाद में हमने जो बजार में बेचा उससे जो नहानी हुई है उसकी पूरतिवी सरकार किसान के इत्में कर रही है जिससे किसान उसकी फशल को उसचा इत्मूल मिल सका जो आपके काम की है जो आपके लिए दरूरी है अठों हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटिक मिशलेश हम करते हैं सत्तिका अनवेशा तखल नियूस आपके हक्त में आप देख रहे हैं तखल नियूस